नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर और मैं हूं आपके साथ शैरन। आज विशेष सत्र की शुरुआत हो चुकी है। कल से नई सदन में जो सत्र है ये चलने वाला है और इसी के साथ तमाम राजनीतिक पार्टियों की आज बौखलाहट निकलकर सामने आ रही है। जहां देश की केंद्र सरकार पर लगातार हमले बोले जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ दिल्ली की आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह की बौखलाहट जो है वो 2024 के लोकसभा चुनावों को लेकर भी नजर आ रही है। और वहीं दूसरी तरफ जिस तरीके से मानसून सत्र के दौरान संजय सिंह और raghav chadha को किया गया था सस्पेंड, इसकी भी बौखलाहट आज संजय सिंह के बयानों में दिखाई दी है। दरअसल आपके लिए बता दें कि पांच दिवसीय जो विशेष सत्र है उसकी शुरुआत हो चुकी है। देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ साथ तमाम राजनेता और सांसदों ने अपनी बयानबाजी जो है वो आज संसद में रखी, पर इसी दौरान संसद में ना जा सके और सस्पेंड होने के बावजूद संसद के बाहर खड़े हुए संजय सिंह ने मीडिया से बात करते हुए एक अनोखा ही बयान दिया है और ये बयान दिया है उन्होंने 2024 में होने वाले लोकसभा चुनावों को लेकर। दरअसल आपके लिए बता दें कि संजय सिंह ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि इस विशेष सत्र के दौरान जो है वो लोकसभा चुनावों की घोषणा कर सकती है सरकार, यानी कि इस तरीके से बयान जो उल जलूल बयान है जिनका विशेष सत्र से कोई लेना देना नहीं है। संजय सिंह को यह कहना चाहिए था कि इस सत्र के दौरान जो है केंद्र सरकार कई बड़े बिल ला सकती है, कई बड़ी पैमानों पर चर्चा हो सकती है, बिल से लेकर कानून पास किए जा सकते हैं, पर इन तमाम चीजों की जगह वो दिखा रहे हैं कि 2024 के लोकसभा चुनावों पर विचार हो सकता है, उनका ऐलान किया जा सकता है। और इतना ही नहीं, संजय सिंह ने यह भी कहा कि आज का जो सत्र है आज तमाम सांसदों की फोटो खींची जाएगी और फोटो इसीलिए खींची जाएगी क्योंकि अब सांसदों का इससे कोई लेना देना नहीं है, यानी कि बिल्डिंग बदल रही है और अगर हम नई बिल्डिंग में जाएंगे तो हम पुरानी बिल्डिंग्स को लेकर जाएंगे, यानी कि उसकी यादों को लेकर जाएंगे। इस तरीके से बयानबाजी करने वाले संजय सिंह आज ये दिखा रहे हैं कि किस कदर 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव का डर जो है वो आज सताने लगा है इन तमाम राजनीतिक पार्टियों को, जिस पर आम आदमी पार्टी के साथ साथ Congress और तमाम अन्य दल भी शामिल हैं और इसीलिए संजय सिंह इस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं। इसी के साथ उन्होंने कहा कि ऐसा प्रतीत होता है कि अगले साल चुनाव का समय आ गया है, सदस्यों को सूचित किया जा सकता है कि अब उनकी उपस्थिति की आवश्यकता नहीं है। और इसी के साथ उन्होंने कहा कि पांच साल का कार्यकाल जो है वो पूरा हो चुका है। इस तरीके से बयानबाजी करने वाले संजय सिंह को लेकर आज जनता की राय भी सामने आ रही है, जिस पर जनता का कहना है कि संजय सिंह पता नहीं कहां की बातें कहां से जोड़ते हैं। आज संजय सिंह को इस बात पे विचार करना चाहिए कि कल उन्हें नई संसद में जगह दी जाएगी भी या नहीं दी जाएगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी के ऐसे दो सांसद हैं जिन्हें इस विशेष सत्र में जगह नहीं दी गई है और जो इस सदन में यानी कि जो इस सत्र में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। और इसमें से एक हैं आम आदमी पार्टी के सांसद खुद संजय सिंह, जो आज पार्लियामेंट के बाहर खड़े होकर इस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं। और इसी के साथ नाम आता है raghav chadha का। जी हाँ, raghav chadha और संजय सिंह, इन दोनों को ही सस्पेंड जो है वो मानसून सत्र के दौरान किया गया था, जिस पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तरफ से यानी कि केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की तरफ से भी प्रस्ताव रखा गया था और उस प्रस्ताव पर मंजूरी के बावजूद ही बात जो है वो और भी ज्यादा मुश्किलें आम आदमी पार्टी के इन दोनों सांसदों की बढ़ गई हैं, जिसके बाद आज संजय सिंह इस तरीके से उलझलूल बयान दे रहे हैं। कभी ये कह रहे हैं कि मानसून सत्र दोनों मानसून सत्र के अंतिम दिन राज्यसभा के अनिश्चित काल से निलंबित करने के बावजूद जो है वो अब सदन में नहीं जा पाएंगे। वहीं लोकसभा चुनावों का ये डर जो है वो साफ दिखाई दे रहा है। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि आज देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी विशेष सत्र की शुरुआत के दौरान जो है वो तमाम राजनीतिक पार्टियों पर जमकर हमला बोला। उन्होंने बिना नाम लिए ही india alliance पर भी हमला बोला और जिसके बाद तमाम राजनीतिक पार्टियों की भी बौखलाहट सामने आई, जिसमें Congress के साथ साथ तमाम ऐसे नेता भी थे जो कि पीएम Narendra Modi और केंद्र सरकार पर हमला बोल रहे थे। इसी सत्र के दौरान आपके लिए बता दें कि आज अगर आम आदमी पार्टी के सांसदों की लगातार मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने इस सत्र के लिए जो है वो व्हिप जारी किया था, यानी कि जहां दो सांसद जो हैं वो सस्पेंड हो चुके हैं और वहीं आम आदमी पार्टी के सांसद सुशील कुमार रिंकू जो हैं उन्होंने भी एएनआई से बात करते हुए तमाम तर्कों पर अपनी बात रखी और उन्होंने कहा कि raghav chadha और संजय सिंह के निलंबन पर कहा कि हम आज नए सदन में प्रवेश करेंगे, वो भी निर्वाचित प्रतिनिधि हैं, इसीलिए वे भी अपना उचित सम्मान पाने के पात्र हैं। रिंकू ने कहा कि सभी विपक्षी दलों को उनके निलंबन को रद्द करने की मांग की है। मुझे पिछले सत्र में निलंबित कर दिया गया था और आज मैं इस सत्र में भाग लूंगा। यानी कि लगातार विपक्षी पार्टियां जो हैं वो आम आदमी पार्टी के सांसदों को लेकर आवाज उठाती हुई नजर आ रही हैं। पर अब देखना अहम रहेगा कि आखिरकार संजय सिंह और raghav chadha की सदस्यता यानी कि वो कब तक जो है वो इस तरीके से संसद में वापस जा पाएंगे, क्योंकि दोनों को ही सभापतियों की तरफ से जो है वो सस्पेंड किया गया था, जहां संजय सिंह के ऊपर ये आरोप थे कि वो छप्पन से ज्यादा बार वेल में आए और उन्होंने सदन की कार्रवाई को ठीक से नहीं चलने दिया था और कुछ इसी तरीके की बातों को लेकर जो है raghav chadha को सस्पेंड कर दिया गया था, जिसकी रिपोर्ट जो है आना बाकी है। और जिस तरीके से इस पूरे मामले पर विचार किस तरीके से किया जाएगा, आखिरकार कब तक जो है वो वापस आ पाएंगे, अब तो देखना अहम रहेगा। आपके लिए बता दें कि आखिरकार किस तरीके से आज लगातार मुश्किलें जो हैं वो बढ़ रही हैं और स्टैंडिंग कमेटी के पास भेजा गया था और स्टैंडिंग कमेटी के रिजल्ट और रिपोर्ट आने के बावजूद ही ये तय हो पाएगा कि आखिरकार ये दोनों राज्यसभा सांसद जा पाएंगे कल नए संसद भवन में या फिर नहीं। अब बात अगर नई बिल्डिंग की हो ही रही है तो इसको लेकर भी लगातार राजनीति आज राजनीतिक पार्टियां करती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि एक तरफ केंद्र की सरकार, देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी तमाम बातों को रख चुके हैं सामने, तो वहीं दूसरी तरफ कहीं ना कहीं आज फिर एक बार इन विपक्षी पार्टियों की तरफ से नई पार्लियामेंट को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। अब खैर देखना अहम रहेगा कि आज से शुरू हुआ ये विशेष सत्र जो है वो बाईस तारीख तक चलने वाला है, बाईस सितंबर तक चलने वाला है, जिस पर अनुमान भी लगाया जा रहा है कि इस विशेष सत्र के दौरान जो है वो केंद्र सरकार कई नए बिलों को टेबल कर सकती है, जिस पर चर्चाएं हो सकती हैं और शायद ये चार दिन जो हैं वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं तमाम विपक्षी पार्टी और केंद्र सरकार के लिए। देखना अहम रहेगा कि कौन से ऐसी बड़ी योजनाएं और बिल हैं जिनको टेबल केंद्र सरकार की तरफ से किया जाएगा। और रही बात आम आदमी पार्टी की या उन तमाम राजनीतिक पार्टियों की जो कि आज नए संसद भवन को लेकर बौखला रही हैं, और ये पहले दिन से ही बौखलाहट शुरू दिखाई दे रही है जब से इस नए संसद भवन की नींव रखी गई या उद्घाटन हुआ, और अब जब प्रवेश होने जा रहा है तब भी इसी तरीके की बयानबाजी इन विपक्षी पार्टियों की तरफ से की जा रही है। खैर इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।